हेलो बच्चों, तो वेल, हमने अभी तक में ये देखा कि कैसे अर्ली मैन जो है उसने स्टोन के टूल्स वगैरह का यूज करना सीखा और <clears throat> साथ ही उसने जो है आ, खेती करना सीखा, किन कैटल्स को वो रेज कर सकता था, उन कैटल्स को उसने जो है आ, उन एनिमल्स को उसने टेम किया और फिर उसे जो है एज ए कैटल जो है उसे रेज करना जो है उसने शुरू किया। और उसके बाद जो है अर्ली मैन ने जो है घर बनाना सीखा, उसने जो है झोपड़ियाँ बनानी सीखी और अब जो है वो विलेजेज में रहना उन्होंने शुरू कर दिया, गांव बसाना जो है उन्होंने शुरू कर दिया, राइट। नाउ स्लोली अब हम लोग जो है आगे पढ़ेंगे कि किस तरह से उन्हें सामान ढोने के टेक्निक का कैसे उन्होंने जो है आविष्कार किया या फिर इसका उन्होंने क्यों आविष्कार किया। कैरिंग द लोड मतलब कि वजन ढोना, सामान ढोना। Now slowly a number of villages started increasing with the increase in population. Okay, तो जनसंख्या में वृद्धि के साथ जो है, जनसंख्या में इंक्रीज के साथ गांवों की संख्या जो है वो भी बढ़ने लगी धीरे धीरे। These new villages were away from each other as they were growing around the rivers. ये नए गांव जो थे वो एक दूसरे से दूर थे क्योंकि सभी गांव जो थे वो नदी के किनारे ही बस रहे थे। तो मान लीजिए कि एक गांव होगा, फिर उसके आगे दूसरा गांव, फिर आगे जो है तीसरा गांव, क्योंकि सभी गांव जो है वो तो एक ही नदी के किनारे बस रहे हैं ना, तो इसलिए जो है गांव के बीच की दूरियां जो होगी वो ज्यादा होगी, है ना। The early man had to walk long distances on foot if he had to visit the people in another village. आदि मानव को जो है लंबी दूरी तक पैदल जाना होता था अगर उसे दूसरे गांव के आदमी से मिलना होता था तो। He even had to carry heavy things himself. उसे भारी चीजों को भी जो है खुद से ही ढोना पड़ता था, खुद से ही उठाना पड़ता था। At this stage he realized the need for means of travel. इस अवस्था में आकर, इस स्टेज पर आकर उसे जो है यातायात के साधनों की जरूरत का एहसास हुआ। इस एज, इस, इस स्टेज में आकर जो है उसे ये पता चला कि यातायात या ट्रैवल के मीन्स की जरूरत उसे है, राइट, यातायात के साधनों की जरूरत उसे है। तो चलिए अब इस यातायात के साधनों का विकास कैसे हुआ, तो इस कहानी में सबसे पहला स्टेप आता है travel through water. He saw logs of wood floating on water.
उसने पानी पर जो है लकड़ी के टुकड़ों को, लकड़ी के लट्ठों को जो है तैरते हुए देखा। He found that they were floating quite fast down the river. उसने पाया कि ये जो वुड के लॉग्स थे, लकड़ी के जो लट्ठे थे, वो काफी तेजी जो है, तेजी में जो है नदी के निचली तरफ जो है बहते हुए जा रहे थे। डाउन द रिवर का मतलब होता है नदी की धारा के साथ, है ना। तो अर्ली मैन ने पाया कि ये जो लॉग्स ऑफ वुड थे ये काफी तेजी में जो है डाउन द रिवर फ्लोट करते हुए, तैरते हुए जा रहे थे। He used these logs for swimming. तो अर्ली मैन ने जो है इन लकड़ी के लॉग्स का, वुड के लॉग्स का यूज किया स्विमिंग के लिए, तैरने के लिए। He also noticed that the hollow trunks of trees floated easily on water. उसने ये भी नोटिस किया कि जो खोखला जो होता है <clears throat> पेड़ का ट्रंक, पेड़ का जो है तना, वो जो है आराम से पानी पर जो है फ्लोट करता है, पानी के ऊपर तैरता है। So he cut down the trees and made their trunks hollow and used these hollow trunks for traveling by water. तो इसलिए उसने पेड़ों को काटा, उनके तने को या ट्रंक को जो है उसने खोखला बनाया और फिर खोखले ट्रंक्स का यूज किया उसने पानी के ज-, पानी के रास्ते ट्रेवल करने के लिए। This was the first boat used by man. ये जो है इंसान के द्वारा यूज होने वाला पहला बोट था। ये early man in a boat, ये पिक्चर आप देख सकते हैं। Then the early man saw that he could make rafts by tying several straight logs of wood. फिर अर्ली मैन ने देखा कि वो जो है कई सीधे सीधे लकड़ी के लट्ठों को जो है बांधकर राफ्ट बना सकता है। Okay, He moved easily on these rafts and also carried heavy things conveniently for them. तो अब अर्ली मैन जो है वो इन राफ्ट्स पर जो है आसानी से मूव करने लगा और साथ ही साथ जो है भारी भरकम सामान भी जो है वो उनके ऊपर ढोने लगा। राफ्ट का मतलब समझते हैं कि नहीं, जैसे कि लकड़ी के 8, 10, 15 लट्ठों को जो है आपस में जोड़ दीजिएगा तो वो पूरा का पूरा एक फ्लोर की तरह हो जाएगा ना, जो कि पानी के ऊपर तैरते हुए चला जाएगा, तो उसी को कहते हैं राफ्ट। तो ये तो हो गया ट्रेवल का एक स्टेज। अगला जो सबसे इंपॉर्टेंट स्टेज आता है that is invention of the wheel, पहिए का आविष्कार। The early man often had to travel on land. Early man को अक्सर जो है जमीन पर ट्रेवल करना होता था, तो बोट तो पानी में काम आ जाएगा, है ना, लेकिन जमीन पर ट्रेवल करने में तो बोट काम आएगा नहीं। Now, traveling long distances on land with heavy loads was very difficult for him.
तो जमीन पर जो है लंबा डिस्टेंस ट्रेवल करना, खास करके भारी भरकम बोझ के साथ, ये उसके लिए काफी मुश्किल था। So he tied a few sticks of wood together and formed a sledge. तो उसने जो है लकड़ी के कुछ डंडों को जो है आपस में जोड़ा और स्लेज बना लिया। Okay, initially the sledge was pulled by man. शुरू शुरू में स्लेज जो है वो आदमी के द्वारा खींचा जा, जाता था, but later on he used animals to pull the sledge. लेकिन बाद में उसने जानवरों का प्रयोग किया स्लेज को खींचने के लिए। तो ये अर्ली स्लेज का एग्जाम्पल हो गया। Now there were no wheels in the sledge, so it could move easily on smooth ground, but it was difficult to pull it on an uneven ground. Sledge में जो है कोई पहिया नहीं होता था, there were no wheels in the sledge, इसलिए ये जो है आसानी से मूव कर सकता था स्मूथ ग्राउंड पे, यानी कि समतल जगह पर जो है ये आसानी से इजीली मूव कर सकता था। But it was difficult to pull it on an uneven ground, लेकिन इसे खींचना मुश्किल था असमतल जगह पर, अनइवन ग्राउंड पर, यानी कि जहां की जमीन एक रंग ना हो, उबड़ खाबड़ हो, वहां पर इसको खींचना जो है वो मुश्किल था। He noticed that round objects rolled down the slope easily. उसने नोटिस किया कि गोल चीजें जो हैं वो स्लोप पर आसानी से लुढ़कते हुए चली जाती हैं, आसानी से रोल डाउन कर जाती हैं। This gave him the idea of putting a round log of wood under a sledge. तो इसने जो है उसे आइडिया दिया कि स्लेज के नीचे अगर गोल जो है लकड़ी का लट्ठा डाल दिया जाए तो क्या होगा। The sledge could move easily now. अब जो है स्लेज आसानी से मूव कर सकता था। Thus the wheel was invented by the early man. तो इस तरीके से जो है व्हील का आविष्कार किया गया था आदि मानव के द्वारा, कि वो जो है अब गोल जो है लकड़ी का लॉग जो है वो स्लेज के नीचे रखने लगा और उस पर लुढ़कते हुए स्लेज जो है वो आसानी से मूव करने लगा। He improved upon the round, round log of wood and learned to make better wheels. उसने जो है उस गोल लकड़ी के लट्ठे पर जो है इंप्रूवमेंट किया और बेहतर व्हील्स बनाना जो है वो सीखा।
Now, by putting the wheel under a cart, he made a wheeled cart. अब जो है कार्ट के नीचे यानी कि गाड़ी के नीचे पहिया डालकर, पहिया लगाकर उसने जो है पहिए वाली गाड़ी बना ली। He began to use wheeled carts for traveling from one place to another along with his goods. अब जो है वो व्हील्ड कार्ट का यूज करने लगा, पहिए वाले इस कार्ट का यूज करने लगा एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करने के लिए और साथ ही साथ जो है सामान भी ढोने के लिए। Now travelling on land became easier and faster. अब जमीन पर ट्रैवल करना जो है वो आसान हो गया और ज्यादा तेज हो गया। Gradually he found out that he could use the wheel for other purposes. धीरे-धीरे उसे पता लगा या धीरे-धीरे उसने जो है जाना कि वो जो है पहिए का आविष्-, पहिए का प्रयोग दूसरे उद्देश्यों के लिए, दूसरे पर्पसेस के लिए भी कर सकता था। He started using the wheel for making earthen pots. वो जो है पहिए का प्रयोग करने लगा मिट्टी के बर्तन बनाने के लिए। अब बच्चों, the wheel used for making earthen pots is called the potter's wheel. मिट्टी के बर्तन बनाने के लिए जिस पहिए का प्रयोग किया जाता है उसे पॉटर्स व्हील कहते हैं। It is used even today. इसका प्रयोग आज भी होता है। गर्मी के टाइम में घड़े का प्रयोग करते हैं ना पानी वगैरह रखने के लिए, तो वो घड़ा जो है कहाँ बनता है? वो इसी पॉटर्स व्हील पर ही बनता है। अब व्हील के डिस्कवरी के बाद दूसरा जो है, व्हील के इन्वेंशन के बाद, नॉट डिस्कवरी, दूसरा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है that is the beginning of the iron age. हम लोग अगले लेसन में जो है आयरन एज के बारे में पढ़ेंगे और आयरन एज में अर्ली मैन की लाइफ कैसे बदली ये जानेंगे।